अगर आपको वीडियो रीडिंग और कंडेंट पसंद आता है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजेका नोटिफिकेशन बेल कौन कर लेजेका और इपर प्ली लिस्ट और डिस्क्रिप्शन बॉक्स को जरू देख लीजेका और जो लोग फिर से वापिस आए हैं आ आपके प्यार साथ और सहीयों के लिए Thank You So Very Much मैं दिल से आभारी हूँ आपके यहां होने के लिए आप इस परिवार का हिस्सा है, मैं बहुत ज़्यादा दिल से शुक्र गुजार हूँगी, आप लोग इस परिवार का हिस्सा है, यहाँ जुड़े हुए हैं, अपनी प्रेसेंस बताते रहते हैं, मोटिवेट करते रहते हैं, ताकि आप लिए वीजियो बनते रहें, थैंक इ लोग इस बात को इस पार्ट को सुनना चाहते हैं, यह उनकी लिए है, तो जो पहली कोई रही है, वो है दिपका आपकी, तो दिपका आपने कहा था, पैर आपका सो जाता है, तो वो नॉर्मली जो एक की पोजिशन में हम बैठे रहते हैं, जाहे हम मेडिटेशन करें या न लेकिन अगर आप deep meditation करते हैं तो उसमें आप घोड़े जड़ से हो जाते हैं यानि कि बहुत ज़्यादा आपका जो बहुत ज़्यादा भारी हो जाती है कि इसका अधर पैर उपर भी आजाता है नॉर्मल है सभी के साथ होता है जो deep meditation करते हैं तो यहां पर आपको क्या करना है, यहां पर एक simple सा उपाय है, आपको अपने कान खुदी खीचने है, तो यह क्या करना है आपको इसमें, जो भी आपका पैड सो रहा हो, यानि कि अगर आपका right पैड सो रहा है, तो आपको अपना left ear खीचना है, और अगर आपका left पैड सो रह का अपने कान आपको खुदी कीशने पड़ेंगे जब आप जोड से कीशेंगे तो आपका पैड सुधा हुआ एकदम ठीक हो जाएगा तो यह तो आपके लिए था जब आप और अपने कान खीशेगा और बताईएगा आपका एक्सपिरियंस कैसा रहा और जो लोग भी अपने कान खीशना चाहते हैं उनके लिए भी है यह जिनके पैड सुझाते हैं और यह जो दूसरी कोयरी है यह यह निलीमा आपकी तो निलीमा यहाँ आपने पूछा था कि काड कटिंग क्या हम फैमिली के साथ कर सकते हैं बिल्कु से एनर्जी लेवल पे आपकी हर उस परसन के साथ में कौड जुड़ जाती है जिसके साथ में आप इंटरेक्ट करते हैं आप इंटिमेट होते हैं जिसके बारे में आप सोचते हैं जिसकी आप अगर आप हीलर हैं आप हीलिंग करते हैं आपकी दिन में बहुत सारे लोगों के साथ में कॉट जुड़ती है, एनरजी लेवल पे जुड़ती है, इसमें इस बात का कोई महत नहीं है कि आप online कोई चीज देख रहे हैं या नहीं देख रहे हैं, तो अगर आप online भी कोई चीज देख रहे हैं, आप बहुत ज़दा emotional महसूस कर रहे हैं, तो वहाँ पर भी आपके कॉट्स चुड़ती हैं, तो इस तरह से आप दिन बर में बहुत सारे लोगों के साथ में बहुत सारी energy लेवल पे आप कॉट्स चुड़ती हैं, तो आपने पूछा था कि क्या family members के साथ में ब्लड रिलेशन में अगर आप अपनी कॉट्स काड़ते हैं, तो उसका कोई effect होता है, या कोई negativity होती है, हम लोग बचपन से लेकर बड़े होने तक, जब तक भी हम यह ritual नहीं करते हैं, जो लोग नहीं करते हैं, तो हमारी बहुत सारे energy exchange होते हैं, बहुत सारे emotions होते हैं बहुत सारे trauma होते हैं, बहुत सारी happiness negativity होती है, जो कि आप उस court के द्वारा जोड कर रखते हैं अपने other person के साथ में, आप क्योंकि energy bond share करते हैं, जो भी अच्छा बुरा होता है, अगर आपकी family में कोई अगर ऐसी चीज होती है, जहां पर आपकी family एक dysfunctional family है, जहां पर रोज उसमें कुछ न कुछ लड़ाई, जगड़ा, कलेश होता है, तो वहां पर आप उस energy को खींचते हैं, उस court के जरीए, तो यह हर एक person के साथ में होता है, जो कि energy level पे कोई चीज देख रहा है, जिसके लिए आप emotion महसूस कर रहे हैं, जहां पर भी emotions आएंगे, वहां पर भी court जरूर आएगी, क्योंकि court जो है, वह energy level पे है, और वह create हो जाती है, आपके emotions के द्वारा, तो उसकी जो थिकनेस है, वह depend करती है, कि आपको इस person के साथ relation कितना है, कितना घहरा है, और किस तरह की energy vibrations आप share करते हैं, तो यह अलग-लग color की हो सकती है, अलग-लग थिकनेस की, य जो कुछ भी है, डिपेंड करेगा, कि आप other person के साथ में, या other person आपके साथ में, किस तरह का energy bond है, वो share करता है, अब रहे कि family members के साथ में काटनी चाहिए, या नहीं, बिल्कुल काटनी चाहिए, आपको हर उस person के साथ में काटनी चाहिए, जिससे भी आप अपनी lifetime में जु अक्सर जो energy level पे आप किसी की healing करते हैं, आपके जो specifically अगर आप दूर से कर रहे हैं, पास से कर रहे हैं तो तो जुड़ती ही है, लेकिन अगर आप distance healing भी किसी की कर रहे हैं, distance में आप किसी के लिए prayer भी कर रहे हैं, तो आप उनकी emotion के साथ में connect होते हैं, क्योंकि जहाँ emotion है तो आप सोच लीजे, दिन भर में आप कितने लोगों के लिए emotion महसूस करते हैं, उतने ही quarts आपके साथ जुड़ी होई हैं, अलग-अलग जो quarts हैं अगर आप अपने आपको energy level पे देख पाएं, तो आप देखेंगे, एक quarts ऐसे जा रही है, एक quarts ऐसे जा रही है, आपकी करते हैं, तो आपको समझ में नहीं आता है कि आपकी जीवन में कहां क्या जल रहा है, कि सरके energy आप महसूस कर रहे हैं, क्योंकि आप एकदम से खाली हो जाते हैं, बहुत सारी emotion ऐसे होते हैं, जो हम other person के ले रखे होते हैं, या हम लोगों के ले रहे होते हैं, कभी हम उनको energy ले रहे होते हैं, अगर आप बहुत ज़दा unhappy हैं, कभी भी आपको लगता है कि आप अचानक sad हो गए हैं, आपको दुख हो रहा है, आपको तकलीफ हो रही है, पर आपके पास कोई वज़ा नहीं है, तो उसकी वज़ा यही है कि जिस person के साथ में आपकी court जुड़ी हुई है, वो person दुखी है, उस person को कोई परेशानी है, या फिर वो बहुत ज़दा sad है, depression में है, या उसको कोई दिक्कत हो रही है, तो इस तरह से हम दूसरों की जो vibration है, उनको खीश लेते हैं, तो उस court के जरीए वो जो vibrations है, वो जो energy है, आपकी तरफ आ जाती है, और इस तरह से अ तो energy level पे होती है, इसका कोई physical harm नहीं होता है, बस जब आप पहली बार करते हैं, तो आपको यह समझ में नहीं आता है, कि आपके वो सारे emotions कहां गए, कभी-कभी आप blank हो जाते हैं, कभी आप बहुत sad हो जाते हैं, कभी आप बहुत दुखी हो जाते हैं, आपको इस तरह emotions नहीं होते, क्योंकि तब कभी उस time period में आप कभी अपनी मम्मी के emotion महसूस कर रहे हैं, कभी पापा की sadness महसूस कर रहे हैं, कभी ब्रदर की, कभी भावी की, कभी आप अपनी नंदी की, कभी बच्चों की, तो यहाँ पर आपको सभी के साथ court काटनी ही पड़ती है, इसी त होता है, ताकि अगर कोई person negative है, अगर कोई person toxic है, अगर कोई person depression में है, अपनी help नहीं कर पाता, या अपनी life को change करने के लिए कुछ नहीं कर रहा है, तो आप उसके साथ में अपनी court जोड़कर अपने आपको भी वैसा ही बना लेते हैं, या फिर आपकी energy unnecessary drain होने लगती है, आ आप happy है, आपकी जो energy vibrations है, वो high है, तो वो person आपकी जो vibrations है, जिसे आप उस person की negativity लेंगे, ऐसे ही वो person आपकी happiness, आपकी जो energy है, आपकी जो positivity है, उसको drain करेगा, या फिर अपनी तरफ खीचेगा, तो ये होता है court जुड़ने का नुकसान, इसलिए अपनी court cutting करनी चाहिए, औ फिर आपको इतना deep depression क्यों महसुस हो रहा है, आपको sadness क्यों महसुस हो रही है, वो होती है, उसके लिए ही आपको खुद को positive रखना होगा, खुद के लिए आपको meditation करना होगा, खुद को white light से भरना होगा, positivity से भरना होगा, और अपने self में आप तभी वापिस आ पाते हैं, अपने real self से आप भी जोड़ पाते हैं, जब आप सब लोगों के साथ में energy की card cutting कर लेते हैं, तो इसी तरह से जो लोग इस ritual को करें या फिर इस चीज़ को करना चाहें, अगर आपको healer हैं तो ये सिर्फ एक ही side effect होता है, जो कि पहली बार होता है, इसमें आपको थोड़ी negativity या थोड़ी sadness, negativity से ज्यादा मैं कहोंगी कि sadness रह सकती है, कि आपको समझ नहीं आएगा, कि जो चीज़े आप अभी तक महसूस करते थे, वो सारे emotions कहां गए, उसके लिए ही आपको meditation करना होगा, अपने आपको ग्राउंडेट करना होगा, अपने आपको connect करना होगा, अपने real self के साथ में, आप अपना क्या path चुन रहे हैं उसके साथ में, आपकी क्या positive thinking है, negative thinking है उसके साथ में, जो spirituality है, आसान नहीं होती है, कभी भी आसान नहीं होती, spirituality का जो रास्ता है, वो spiral की तरह है, एक घुमादा रास्ता है, जिस पर बहुत सारे mood है, जो भी कहे कि spiritual होना आस है, या फिर तुम spiritual हो, इसलिए तुमारे लिए आसान है, तो ये रास्ता कभी भी आसान नहीं होता, इस पर बहुत सारे काम आपको ऐसे करने होते हैं, जहां पर आपको बहुत आगी बढ़कर, या सब लोगों से हटके सोचना पड़ता है, और कभी-कभी अपने emotions को भी emotional होकर आप कोई काम नहीं कर सकते, spirituality के अंदर, आप impaired हो सकते हैं, आप दूसरों की energy, जो field है, energy vibrations है, उनको आप feel कर सकते हैं, feel करने में और उसको अपने अंदर ले लेने में, दोनों में जमीन आसमान का अंतर है, जब तक आप feel कर रहे हैं, तब तक ठीक है, लेकिन अगर boundary बनाने की जरूरत है, वहाँ पर आपको उस area को बनाने की जरूरत है, जहाँ पर आपकी protection shield जो है, बहुत मजबूत हो, अब यहाँ पर आप किस के साथ cod cutting नहीं कर सकते, आप कभी भी अपने twin flame के साथ में cod cutting नहीं कर सकते, क्योंकि आपका twin flame होता है, वो इनसान आप और वो कभी भी energy की cod cutting नहीं कर सकते, लेकिन उसमें भी आपको, अगर आपका twin flame के साथ में आपकी सचीजे smooth चल रही है, smooth sale की तरह है, तो ही आप उस journey में अपने twin flame के साथ में है, यानकि आपका partner और आप अपने उपर अच्छे से काम कर चुके हैं, और आप एक smooth sale में है, सब कुछ आप लोगों के लिए happiness में है, सब कुछ आप लोगों के लिए balance है, तो उसके साथ में आपको cod cutting करने की जरूरत नहीं पड़ती, लेकिन अगर आपका twin flame toxic है, अगर आपका twin flame abusive है, अगर आपका twin flame depressive है, तो वहाँ पर आपको अपने आपको protect करना ही होता है, twin flame के साथ में cod cutting स सबसे ज़्यादा depressive आपके लिए हो सकता है, या sad हो सकता है आपके लिए, क्योंकि आप एक energy जो vibrations है, उसको share कर रहे होती है, एक chakra system जो है आपका एक जैसा ही होता है, thought pattern आपका एक जैसा होता है, आपकी mirror image होती है, आपका twin flame, तो यहाँ पर आप अपने आपको मान सकते हैं, अगर आपको लगता है कि वो smooth sail है, अगर उसमें सब कुछ happiness है, अगर वो एक fairy tale की तरह है, तो वो आपके लिए उस life में exist करेगा, और अगर वो आपके लिए fairy tale की तरह नहीं है, तो definitely अभी आपके twin flame का relation उस level पे नहीं पहुँचा है, जहाँ आप लोग एक साथ मिलेंगे, एक साथ जुडेंगे या एक साथ होंगे, आप लोगों का वो last birth होता है, जब twin flame और आप एक की साथ होते हैं, या आप एक bond share करते हैं, या एक दूसरे के साथ में आप connected होते हैं, एक relationship के अंदर, और अगर आप एक relationship के अंदर नहीं है, तो फिर आप जबरदस्ती अपने twin flame क के नाम पे एक relationship बना के चल रहे हैं, तो वो अपने जो नैतिकता होती है, उससे बहुत परे जाकर करने वाली बाते हैं, तो उसमें सिर्फ आप अपनी happiness देख रहे होते हैं, उसमें कुछ भी twin flame जैसा नहीं होता, क्योंकि twin flame कभी एक दूसरे को गलत काम करने के लिए प्रेर बास्ट परत होता है, तो अपने twin flame के साथ में आप card cutting नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर emotions आ जाते हैं, इसलिए आपको healing करनी चाहिए, और अपने energy field को clean करते रहना चाहिए, grounded होते रहना चाहिए, खुद को protect करना चाहिए, और boundary set करनी चाहिए, ताकि उसमें भी उस आप के लिए कोई नो कोई ऐसी guidance, ऐसा message आजाएगा, जहाँ पर आप नहीं कर पाएंगे, तो यह थी कुछ information आपके लिए, होग कि मैं आपकी सवाल का जवाब दे पाई हूँ, और यहाँ पर कोई भी effect नहीं होता है, आप रात को जब पहली बार जब आप card cutting कर वा लें, तो साथ नहीं हो सकता है, तो कोई बात नहीं है, अपने आपको heal कीजे, ताकि आपको यह पता हो, कि जो भी आप सोच रहे हैं, यह जो भी आप कर रहे हैं, वो आपकी खुद की सोच है, ना कि आपके उपर किसी के द्वारा ला दी रही है, तो होग कि आपके जो question है, उनका answer आ आपके लिए कल के दिन उस energy की बात करता है, जहां आपने partner को support करना आपके लिए जरूरी होगा, अगर आपको किसी भी mode पे कल के दिन यह लगता है, कि आपको कोई help नहीं मिल रही है, या फिर आपको समझा नहीं जा रहा है, तो अपने partner की सुनिएगा, उनसे बात करने की क कोशिश कीजेगा, एक communication कीजेगा, और अगर आपको कोई मदद चाहिए, तो वो मदद भी आपको कल के दिन जरूर भी लेगी, तो कल के दिन कोई भी बात ऐसी नहीं अपने मंद में रखेगा, जो कि आपको disappointment में लेकी जाए, क्योंकि यहां पर आपके लिए मदद है, यहा किसी सोच के उपर अड़े रहेंगे, तो फिर आगी growth नहीं होगी, कई बार जब हम परिशान होते हैं, तो भी हमें रास्ता नहीं दिखाई देता है, तो कल के दिन अगर आपके साथ में कुछ भी ऐसा होता है, तो आपको यहां पर आर्चिंजे राफिल से help मांगनी या फिर हमें उस जगा पर थोड़ा सा adjust करना पड़ता है, तो अपने मन में खुशियां रखिए, अपने मन में happiness रखिए, लेकिन अपने आपको बंदा हुआ महसूस नहीं कीजेगा, आपके लिए जरूरी है कि इस hand man की energy के साथ में, क्योंकि यह आपके लिए है major ररकाना क आपको उस जगा पर sacrifice नहीं करना है, आपको अपने दिल पर बोश नहीं रखना है, आपको आगे बढ़ने की सोचनी है, और different point of view देखने की कोशिश करनी है कि कहां से आप रास्ते में यह जीवन में आगे निकल सकते हैं, कौन सा रास्ता आप अपना सकते हैं, कौन सा वो का आपके बढ़ने में आपकी मदब करता है, जो कुछ भी आपके लिए रहेगा कल की दिन में, पूरी तरह से आपकी द्रिश्टी कोण के उपर निर्फ़र करेगा, इटर वील्स का कार्ड है, आपके लिए वील्स की एनरजी से हैं, यनके अपनी financial situation को लेकर आप परिशान हो सकते हैं यहाँ पर, यह कार्ड आपके blockages में है, तो यह कार्ड बताता है कि आपको कोशिश करनी है कि अपना जो focus है वो आप बनाए रखें, कोई भी चीज, कोई भी disappointment अगर आपको होता है कल की दिन उसको दूर कीजेगा, अपना जो काम है वो करते रहेगा, अपने hard work पर focus कीजेगा और आगे की दरफ बढ़ते रहेगा, आपके लिए जो भी situation change हो रही है, आपके better के लिए हो रही है, क्योंकि hangman की energy आपके awakening की बात भी करती है, किसी situation को अच्छी दरा से देखने, समझने और जानने की ज़रूत रहेगी कल के दिन आपको, magic manifesting का यहाँ पर आपके expansion के जैसे मैं आप से कहा कि आपके awakening का time भी है, your consciousness is expanding, you understand the connections between all things, तो आपके जीवन में जो भी कल की दिन रहेगा, उसमें आप समझ पाएंगे कौन सी बाते आपके साथ क्यों हो रही है, किस तरह से आपको आगे बढ़ना है, किस तरह से अपनी life में आपको growth करनी है, आपके ल आपके लिए हाँपे message है hydration का, आपके जो emotions है वो भी important रहेंगे, पानी पीना important रहेगा, अपनी energies को balance करना आपके जरूरी है, आपके लिए जरूरी है कि आप थोड़ी से exercise करें, free yourself का message है आपके relationship के लिए, it's time to take back control of your life, आपके लिए हाँपे advice है आपके angels की तरफ से, तो overall आपके लिए जो energy से बहुत ही अच्छी है और बहुत ही आपकी awakening में, आपकी growth में मदद कर रही है, आपको ही आपर focus करना है और यहाँ पर अलग point of view से चीज़ों को देखनी की कोशिश करना है, आपको अपना actually situation में control जो है back लेना है, चाहे हो आपके relationship हो या आपकी life हो, ज जहाँ पर अपना काम आपको कैसे करना है या बहुत अच्छे से बता है, कोई भी आपको नहीं बता सकता क्योंकि अपने काम में आप expert है, एक ऐसे person है जो कि hard work करने में विश्वास रखता है, अगर कल की दिन आपको hard work करने में दिक्कत आए, तो कोशिश कीजएगा कि अप आपका इस समय बहुत बहुत शुब हो, अगर आपका जनम दिन है तो birthday section में मेसेजिस सुनके ही जाएगा, comment box में जरू बताएगा यह reading आपको कैसे लगी, वीडियो पसंद आया हो, तो please like भी जरू कीजएगा, thank you so very much, God bless you all, welcome option B, आपका बहुत बहुत सागत है आपकी reading में, तो जिन लोगे ने भी अर्फाबेट B को चुना है, या बल्यो कलर की इंगल को चुना है, यह reading आपके लिए, आपके लिए जो पहला card है, बहुत ही खुबसुरत है, जो कि है मादुर्गा की energies की साथ में, strength का card है, आपके लिए blessings की तरह, तो जो भी situation कल की दिन रहेगी, यह divine आपको यहाँ पर protect भी कर रहा है, आपको guide भी कर रहा है, और आपकी साथ भी है, एक confidence वाली energy है, आपकी यहाँ पर divine को लेकि बहुत ज़्यदा trust है, बहुत ज़्यदा faith है आपका उस पर, again आपके लिए chariot का card है, यानि की again आपके लिए major arkanah का card है, कल की दिन जो भी victory आप को चाहिए, उसके लिए आपकी inner strength ही, आप क्या सहरा बनेगी, आपको इस जगा से लेकि जाएगी, यहाँ पर कुछ ऐसा है, जो कि अपने ही positive और negative side पर भी आपको focus करना होगा, एक balance बनाना होगा, यात्रा हो सकती है आपकी, तो यात्राएं आपके लिए, जीवन का कोई ऐ अच्छा होगा, क्योंकि यहाँ पर जो energies है, वो आपके अच्छे के लिए ही है, दो card है, आपके major अरकाना के, कल का दिन आपके लिए बड़ा हो सकता है, इसलिए आपको थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए, इस बात का, कि किस तरह से आप अपने दिन को बिता रहे हैं, या किस तरह से आप अपने दिन के energies को carry कर रहे हैं, ओके आपके लिए जो next card है, ये card भी है devil का, मैं cards देखती नहीं हूँ पहले से कि कौन से card है, तो आपके लिए तीनों ही card major अरकाना के हैं, कल का दिन आपके लिए बड़ा हो सकता है, कल को important decision हो सकता है आपके लिए, कल के दिन आपके अंदर कोई अंतरद्वन्द चल सकता है, जो कि आपको temptation में लेके जाएगा, एक devil की energies में लेके जाएगा, कुछ blockages create करेगा, अपने ही कुछ डर हैं जो आपके उपर हावी होंगे, आपने से कुछ लोग को अपने comfort zone से बाहर निकलने की जरूरत है, आप उस comfort zone से बा इनर्जी जब होती है, आपको temptate भी करती है, आपको irritate भी करती है, आपको comfort zone में लेके जाती है, तो कल के दिन आपको यह देखना होगा, कि कोई भी ऐसी energy नहोंगे, जो कि आपको temptate करे, या फिर आपको पर परिशान करने की कोशिश करे, या आपके उपर कोई भय डाले, या फिर आपको थोड़ा सा comfort कर दे और आप आगे बढ़ना ही ना चाहें, आपके लिए मादुर्गा की energies बहुत important हो सकती है इस time period में, अगर आप अपने उपर कोई भी spiritually काम कर रहे हैं अपनी awakening के लिए, अपनी growth के लिए, तो आपको जरूरी यह धिहान रखना चाहिए, कि आपके लिए मादुर्गा की साथ में connect रहना बहुत जरूरी है, और जो लोग मादुर्गा की साथ में connect नहीं है, उनका अपनी willpower, अपनी inner strength feature फोकस करना चाहिए, essential का card है यहाँ पर आपके लिए, move into your true self, rise above the darkness, the light is here, आपके लिए यही message है, और कल काट से, यह आपके सामने नहीं मैं निकाल रही हूँ, अपने ही किसी self से आपको बाहर निकलना है, move into your true self, अपने किसी true self में आपको जाना है, rise above the darkness, devil की energy is darkness की energy है, the light is here, तो आपके पास में light है, आपके पास में वो ग्यान है, आपके पास में वो wisdom है जिससे की आप उनचीरों से बाहर निकल सकते हैं devil का card जब भी आता है, ये card बताता है आपके लिए उस energies की बात, जहांपे आपको temptation होता है, जहांपर आपकी जो addictions होते हैं, वो आपके पर हावी होते हैं, जहांपर कुछ ऐसी बाते, कुछ ऐसी चीज़े होती हैं, जो आपको रोकती हैं, आपके डर होते हैं, आपकी आदत यहां पर आपको अपनी ही किसी स्रेफ से लड़ने की दरुरुत है या फिर उसको आपको हटाने की जरुत थह क्योंकि यह चीज आपके लिए फैद्धा नहीं होती आ है आपको आगे बढ़ना है और अपनी ग्रोध करनी है आपको आगे बढ़ना है और अपनी ग्रोध करनी है आपके लिए यहाँ पर मैसिज है डिवाइन हीलिंग का और यहाँ यहाँ पर आपकी डिवाइन हीलिंग है आपके लिए यहाँ पर मैसिज है कि आप अपने आपको रिचार्ज कीजिए अपने आपको हील कीजिए और आपकी जो लाइट है वो लोगों को सपोर्ट करेंगी ज इस वजा से भी आपको इस inner strength की जरुरत है, आपको इस devil की energy से बहानी करने की जरुरत है, क्योंकि आप उस victory के position में हैं, उस journey में हैं आप जहां पर आप लोगों को भी बहुत कुछ सिखाएंगे, तो इसलिए अपने पर trust कीजिए और कोई भी ऐसे चीज़ जो कि आपको time treat करत है, आपका addiction में रखती है, आपके relationship के लिए जो advice है, आपके इंजस की तरफ से, वो message है very soon का, clearly decide what you want, so that it comes to you now, तो आपको clearly कुछ decide करना है अपने relationship में, तक कि आपके लिए चीज़े better हो सकें, आपके लिए growth हो सकें, आपके लिए message है, आपकी health के लिए unconditional joy का, तो जो भी आप आपको medical issues हो, उसके लिए medical professionals हैं, उनी को दिखाईए का, लेकिन जो आप spiritually अपने आपको आगे बढ़ा सकते हैं, और आपको आर्चेंजर राफिल से prayer करनी चाहिए, कि आपके आसपस जो खुशियां है, जो अच्छी बाते हैं, जो unconditional joy है, उसकी तरफ आप focus कर सकें, overall आपके energies बहुत ही, बहुत ही गंभीर हैं, इसको आपको गंभीरता से ही लेना चाहिए, तीन मेजर अरकाना के काड़ हैं, आपके लिए टैरोसी है, आपकी life में कुछ ऐसी situation हो सकती है, जो कि देखने में और सुनने और समझने में बहुत छोटी सी होगी, लेकिन ये आपके जीवन को निर्धारिक करेगी कि आप कैसे जीवन जीएंगे, जैसे कभी-कभी एक छोटा सा होता है, आपके लिए कोई यसी सोच होती है, जहां पर आप सोचते हैं कि आपको exercise करनी है, और आप सोचते हैं बस आज ही नहीं करेंगे, बस आज ही आपके लिए devil की energies होती हैं, तो यहा से कुछ लोग अगर Lord सूरे को मानते हैं, यह सूरे भगवान को मानते हैं, तो यहां पर आपको उनको जरू मानना चाहिए, और जिस तरह भी आप उनको जल्व अगेरा अर्पित करते हैं, वो आप कीजिए, क्योंकि यहां पर Lord सूरे की energies भी बहुत strong है, अगर आप किसी भी की तरह से उन से connected हैं, तो आपको इस energy का लाव उठाना चाहिए, आपको इस दिन आपके समय बहुत बहुत शुरूब हो, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, तो लाइक करके ही जाएगा, कमेंट बोक्स में जरू बताइएगा, यह reading आपको कैसी लेगी, और अगर आपक सेक्शन में अपने messages सुनके ही जाएगा, thank you so very much, God bless you all, welcome back friends, आप सब को बहुत बहुत स्वागत है, तो जिनका भी जनम दिन है, 10 अगस 2021 के दिन में यह reading है आपके बारे में, तो आपको हम सब की तरफ से जनम दिन की हार्दिक बताई हो, इश्वर करें कि आपको वो मिले जो what are magnetic and powerful miraculous changes are occurring, तो यहाँ पर आपकी लाइफ में कुछ miracles हो रहे हैं, और यहाँ पर आपकी लाइफ में कुछ miracles हो रहे हैं, उनके साथ में आपको connect होना चाहिए, आपको देखना चाहिए, कि कौन सी वो बाते हैं, कौन से वो thoughts हैं, जो कि आपकी लाइफ में आपके प्रस्तिति अपको अपने नौ में रहना चाहिए, यान준 कि प्रस्तिम्स में देखिए क्या चल रहा है, जो भी बाते हैं, जो situation हो किस medium हैं यहाँ पर आपके लिए चैनल two आपको कि यहाँ पर आपको देखते हैं आपके लिए चैनल में से या साती है, में से मेस्टिस क्या जस्ते द skill को भी बढ़ाने के लिए आपके लिए next message है साई बाबा का तो साई बाबा से अगर आप connected है तो आपके लिए blessings है आपके बर्डे पर उनकी तरफ से नहीं है और उनकी तरफ आकर्शित अगर आप हो रहे हैं तो definitely यहाँ पर साई बाबा आपकी help कर रहे हैं आपको यहाँ पर present moment में रहके किसी truth को भी देखनी की जरूरत है कुछ अपने बारे में भी ऐसा हो सकता है कि आपको सचाईया देखनी है divine का message है तो आपको divine के साथ में connect होना चाहिए आपको यहाँ पर जो higher energies है उनके साथ में connect होना चाहिए leave का message है तो आपको कुछ truth देखनी है और किसी situations को leave करना है तो उसके लिए भी तैयार है शॉपिंग का message है आपके लिए तो कुछ अपने लिए shopping आपकर सकते हैं जो की बेहतरी के लिए हो सकती है आपके लिए आपके लिए ब्लास कर रहे है और आपको यहाँ ब्लास कर रहे है तो अपनी purity of heart बनाए रखी आपके भी वेट को ह अपने जो दिल की मासूमियत है यह जो आपकी आत्मा की खुबसूरती है उसको खराब नहीं कीजिए New start का message है आपको किसी चीज को छोड़ने की जरूरत है और new start करने की जरूरत है Restrict का message है तो आपको कुछ बातों को restrict करने की जरूरत है पिर अगर आपने बहुत आता है, तो यहां पर आपको इस जगह चात आपने आपको रस्ड्रिक्ट कर रखा है, तो यहां पर आपको इस जगह से उस कभी जो इश्वर का किया हुआ होता है वो सबसे बहतर होता है तो आपके case में या फिर आपकी situation में कुछ ऐसा हो सकता है जहां पर आपको इश्वर के उस निर्ने का सम्मान करना चाहिए या उसे accept करना चाहिए आगे बढ़ना चाहिए ताकि आप अपनी उसफलता को पा सके अपनी ग्रोज कर सके तो आपको आपकी जनम दिन की हारदी पदाई होप कि ये messages आपके काम में आए आपके दिन आपके इसमें बहुत बहुत शिवो वीडियो पसंद आया है आपके पहुत बहुत आपके एल